यंग एज में बीपी आ रहा है, तो आप लोग सोचें कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्या सिस्टम में गड़बड़ है जिसकी वजह से ये तकलीफ़ हो सकती है।
नमस्कार, HealthTV में आपका स्वागत है। जैसा कि HealthTV में आपको मालूम है कि हम आपके समक्ष लेकर आते हैं नए नए विश्वसनीय चेहरे जो चिकित्सा जगत में अद्भुत कार्य कर रहे हैं। इसी श्रृंखला में आज हम उपस्थित हुए हैं आपके समक्ष चिकित्सा जगत के एक अद्भुत स्पेशलिटी में काम करने वाले डॉक्टर Dr. Avinash jain. हम स्वागत करते हैं Dr. Avinash jain का sir.
Thank you, thank you Rajendra ji इतने काइंड इंट्रोडक्शन के लिए।
तो हम अपनी चर्चा शुरू करें डॉक्टर साहब के साथ में। इसके पहले हम आप, आपको बताना चाहते हैं कि HealthTV पर Dr. Avinash jain साहब ने अपनी डीएम, जो कि हाईएस्ट डिग्री होती है अपने इस फील्ड में, चिकित्सा जगत में, rheumatology और इम्यूनोलॉजी से किया है। तो rheumatology और इम्यूनोलॉजी बहुत ही स्पेशलाइज्ड फील्ड है डॉक्टर साहब। आपने अपना डीएम जो है एसजीपीजीआई लखनऊ से किया है और अभी आप रिसेंटली 2018 में वहाँ से करके आए हैं। तो हम आपका सफ़र के बारे में जानना चाहते हैं।
तो एक्चुअली मैं हूँ तो जयपुर से ही और एम पी एस से मेरी स्कूलिंग रही है और 2003 पे वनवास चालू हो गया था। 14 साल की बजाय 16 साल का वनवास था। एम बी बी एस करने मैं कर्नाटका गया था, के एम सी मणिपाल, फिर एम डी मैंने मेडिसिन में, इंटरनल मेडिसिन में किया अहमदाबाद से, बी जे एम सी से। फिर वहाँ मुझे एक साल rheumatology फील्ड में काम करने का मौका मिला और उसी दौरान मेरा सिलेक्शन एस जी पी जी आई में हुआ डी एम प्रोग्राम के लिए, जहाँ मैंने तीन साल बिताए और एक साल और एक्स्ट्रा वहाँ पे as a research officer join किया। एक डी बी टी फंडेड प्रोजेक्ट है लूपस, उसमें काम किया वहाँ पर, लूपस में थोड़ी सी और ट्रेनिंग ली और फिर एक क्वालिटेटिव रिसर्च एक फेलोशिप के लिए मैं UK university of Birmingham six months के लिए भी गया था। साथ में मुझे डीएम के वक्त मौका भी मिला अल्ट्रासाउंड जॉइंट्स का सीखने का, एक कोर्स है जो यूलार ऑफ़र करता है। और उसके बाद फिर वापस कहाँ, घर ही आना था, तो घर आ गए और शुरू में महात्मा गांधी ज्वाइन किया था, बट फिर मुझे एस एम एस ज्वाइन करने का मौका मिला। और I think ये आ, मुझे गर्व की बात है कि आ, किसी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में फ़र्स्ट टाइम एक डी एम rheumatologist ने ज्वाइन किया और मुझे वहाँ कार्य करने का मौका मिला, मुझे मेरी मुझे सेवाएं देने का वहाँ पर मौका मिला।
बहुत खूब कहा डॉक्टर साहब ने कि आज डीएम rheumatology में कुछ चंद डॉक्टर यहाँ राजस्थान में कार्य कर रहे हैं, लेकिन आ, पूरा जो सरकारी महकमा है, सरकारी हॉस्पिटल्स में तो डीएम rheumatology और इम्यूनोलॉजी के डॉक्टर कोई थे ही नहीं। तो Dr. Avinash jain साहब राजस्थान के पहले डॉक्टर हैं जिन्होंने सरकारी क्षेत्र में अपनी सेवाएं इस फील्ड में देना शुरू किया। तो डॉक्टर साहब, हम आपसे जानना चाहते हैं कि जो आपका सब्जेक्ट है ऑटो इम्यून और rheumatology, वो क्या है सर?
देखिए, है तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड वर्ड, पूरा नाम बोलने में ही कभी कभार पसीने भी छूट जाते हैं। स्पष्ट हिंदी में इम्यूनोलॉजी मतलब immune system, स्वप्रतिरक्षित रोग यानी कि Auto Immune Diseases, और रूमेटोलॉजी मतलब गठियावा, संधिवा, कई तरह के शब्द यूज़ करते हैं। ये मेडिसिन के बाद एक स्पेशलाइज्ड फील्ड है जिसमें तीन साल की ट्रेनिंग ली जाती है और इसमें हम Auto Immune Diseases जो बहुत प्रकार के होते हैं, जिसमें आर्थराइटिस यानी कि जॉइंट पेन एक प्रकार का लक्षण है, इस तरह की कई सारी बीमारियाँ डील करते हैं। कुछ बीमारियाँ सौ से हज़ार में एक लोग को होती है और कुछ बीमारियाँ ऐसी भी हैं जो दस लाख में एक को होती है, इतनी रेयर है, नाम भी नहीं सुने होते हैं। फील्ड तो खैर I think बहुत दूर की बात है, but I think gradually awareness बढ़ रही है, लोगों को समझ में आ रहा है कि जैसे किडनी की प्रॉब्लम तो नेफ्रो, पेट की प्रॉब्लम तो गैस्ट्रो, तो अगर संधिवा, गठिया रोग, ऑटो इम्यून बीमारी है जिसके बारे में I think हम थोड़ा और चर्चा करेंगे, क्या लक्षण है, कैसे पहचानें और कब एक rheumatologist के दरवाजे खटखटाने चाहिए, उसका हमें थोड़ा आइडिया लगेगा।
तो Doctor साहब, इस चर्चा को विस्तार देने से पहले आ, हम आपसे जानना चाहेंगे इसके जो ऑटोइम्यून जो भी आपने बात करी उसके लक्षण क्या होते हैं और कैसे पहचानें कि ये ऑटोइम्यून डिसऑर्डर हो गया है, क्या इसका इलाज संभव है?
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
और कुछ लोग तो ये भी मतलब दावा करते हैं कि साहब ये पूरी तरह से क्योरेबल है, तो ये सब क्या सच्चाइयाँ हैं या भ्रांतियाँ हैं?
हम्म, हम्म।
Health TV के माध्यम से पब्लिक जानना चाहते
हम्म, हम्म। ऑटो इम्यून जैसा शब्द में ऑटो वर्ड है और इम्यून वर्ड है, मतलब अपने ऊपर ही immune system अटैक करने लगता है। इस वजह से कई तरह के लक्षण हो सकते हैं। एक सबसे अच्छा तरीका समझने का ये है कि अगर शरीर में दो या दो से ज़्यादा सिस्टम, जैसे आप आँख ले लीजिए, किडनी ले लीजिए, फेफड़े ले लीजिए, किडनी ले लीजिए, इस तरह के दो शरीर के अंग पर असर आने लगता है, तब पहली बार किसी physician या ऑर्थोपेडिशियन या किसी भी ब्रांच के पास आप जब पहुंचते हैं, जब आपको उस ऑर्गन में प्रॉब्लम होती है, तब आइडिया लगता है कि ये तो immune system की गड़बड़ है। स्पेशली यंग एज, जहाँ पे आप एक्सपेक्ट नहीं करते हैं। जैसे लोगों की क्या धारणा है कि अच्छा जोड़ों का दर्द हो गया है, ये तो बुढ़ापे का रोग है, ये आपको यंग एज में आने लगे। बहुत ज़्यादा ज़्यादातर लोग अनफॉर्चुनेटली फीमेल्स में ये रोग ज़्यादा देखने को मिलता है। तो यंग मतलब 20-30 साल की, 40 साल की यंग फीमेल्स में कोई ऐसी बीमारी आ रही है जो समझ नहीं आ रहा है क्यों आ रही है, आम बीमारियों से हम एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं, तो कई बार इस तरह से मरीज़ हमारे पास पहुंचते हैं। अब लक्षण की बात करें तो आप ऊपर से लेके नीचे तक, बाल से लेके नाखूनों तक ये बीमारी असर कर सकती है। बाल में क्या हो सकता है, बाल झड़ना, अब बाल झड़ना है तो बहुत आम बीमारी, बट अगर बाल झड़ने के साथ स्पेशली यंग एज में कुछ हिस्से आपके एकदम पूरे बाल गायब हो गए हैं, साथ में चमड़ी में चकत्ते आने लगे, वो एक Auto Immune Disease का इशारा कर सकती है। नीचे उतरे हैं अपन, सर है, हेडेक है, यंग एज में लकवा हो गया। अब यंग एज में हम लकवा नहीं एक्सपेक्ट करते हैं, तो यानी कि वहाँ पे कुछ ब्लड वेसल्स होती हैं वो सूज के मोटी हो गई हैं और उसने खून सप्लाई करना बंद कर दिया और आपको यंग एज में लकवा हो गया, जिसको वेस्कुलाइटिस बोलते हैं या थ्रोम्बोसिस की वजह से ये होने लग जाता है। सेम चीज़ अब हम और नीचे उतरें, आँखें हैं, यंग एज में आपका विजन गड़बड़ हो रहा है, चश्मे के अलावा आपके कुछ और कारण से विजन में प्रॉब्लम आ रही है, आँखें लाल होने लग गई है, बहुत दर्द होता है, धूप में तकलीफ़ होती है, बार बार मुंह में छाले होना, छाले दर्द वाले भी हो सकते हैं, बिना दर्द वाले भी हो सकते हैं। यंग एज में सुनाई कम देने लग जाना भी Auto Immune Disease की तरफ इशारा कर सकता है। उसके अलावा चमड़ी में कई तरह की बीमारी होती है, चकत्ते पड़ना, बहुत बार आप स्किन स्पेशलिस्ट के पास जाएंगे, वो आपको हेल्प करेंगे और समझाएंगे कि ये सिर्फ स्किन की बीमारी नहीं है, प्रॉब्लम अंदर से स्टार्ट हो रही है। आपके कुछ रूटीन टेस्ट कराए और उन्हें पता चला स्किन के साथ में किडनी में भी कुछ असर आ गया है। यंग एज में आपको ब्लड प्रेशर्स आ जाएं, फेफड़े जल्दी ख़राब होने लगे, जिसे हम फाइब्रोसिस कहते हैं, इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़। स्मोकर्स में हम सब ने देखा है कि इस एक प्रॉब्लम रहती है सांस की, बट आप 20, 30, 40 साल के हैं, आपके लंग्स ख़राब होने लग गए हैं, सिकुड़ने लग गए हैं, समझ में नहीं आ रहा है क्यों हो रहा है। तो वहाँ पे भी जो immune system है वो, मैं ऐसे समझाता हूँ कि जैसे पुलिस का काम है प्रोटेक्शन देना, बट उसने डिसाइड किया है कि आज तो सिविलियंस को ही ख़त्म करना है, तो ये प्रॉब्लम होने लग जाती है इसमें। इस तरह से और भी कई सारे लक्षण हैं, पेट के हैं, पेट का एंजाइना हम उसे बोलते हैं, खाना खाने के बाद बार बार पेट में दर्द हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा है क्यों हो रहा है, आपने रूटीन सब टेस्ट करा लिए। तो बहुत बार आप किसी physician या किसी स्पेशलिस्ट के पास पहुंचते हैं, कुछ वर्कअप कराते हैं, उसमें जाके फिर पता चलता है कि ये immune system की बीमारियां हैं। बट एक मैसेज जो इम्पोर्टेंट वो ये है कि I think young age, even 2-3 साल के, 10 साल के, 5 साल के बच्चों, छोटे बड़े सब में ये बीमारी अलग-अलग लेवल की आ सकती है। मतलब कुछ अनएक्सपेक्टेड 2 या उससे ज़्यादा सिस्टम का इन्वॉल्वमेंट होना ही एक Auto Immune Disease की तरफ इशारा करता है। टेस्ट की बात करें, ESR का बढ़ना, CRP का बढ़ना, WBC count बहुत ज़्यादा होना या बहुत कम होना, यूरिन में कुछ प्रोटीन आता रहता है, यूरिन में RBCs आ रही हैं, समझ में नहीं आ रहा है क्यों आ रही हैं, ये सब Auto Immune Disease की तरफ इशारा करता है। और आ, आपने पूछा क्योरेबल शब्द एक आपने यूज़ किया, बहुत बार जैसे मैं क्या एग्जांपल देता हूँ कि बीपी और शुगर है, आजकल इतनी अवेयरनेस है, Doctor से जनरली ये नहीं पूछा जाता कि ये ठीक हो जाएगा क्या, कितने दिन दवा लूँ, समझते हैं कि ये लेना पड़ेगा, स्वस्थ रहेंगे।
ज़्यादातर Auto Immune Disease लंबे चलते हैं, कुछ ज़िंदगी भर भी चलते हैं। होता सिर्फ ये है कि जब हमें लगता है कि अब बीमारी बहुत अच्छी कंट्रोल में है तो हम धीरे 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 दवा हटाने लगते हैं। अगर हम ये दावा करें कि हम इसको जड़ से निकाल फेंकेंगे या हमारे पास एक ऐसा कुछ जादू टोना है, तो ये I think थोड़ा गलत होगा। बट अलग-अलग तरह के Auto Immune Disease होते हैं, कुछ ऐसे भी होते हैं जो तीन छः महीने में ठीक हो जाते हैं। तो वो डिपेंड करता है किस Auto Immune Disease की हम बात कर रहे हैं।
Doctor साहब, अभी जैसे आपने बताया कि क्योरेबल नहीं है लेकिन मैनेजेबल है ये, और इसमें आप Doctor का और पेशेंट का दोनों का सहयोग चाहिए होता है, और अगर कंप्लायंस ठीक है तो पेशेंट जो है बिल्कुल अपनी अच्छी ज़िंदगी बिता सकता है।
बिल्कुल फिर बिल्कुल।
जैसे आपने शुगर का और डायबिटीज़ का ये एग्जाम्पल दिया।
हम्म हम्म हम्म
अब बात करते हैं कि साधारण भाषा में ऑटोइम्यून में एक गठिया एक प्रॉब्लम जो लोग कहते हैं, और गठिया के लिए लोग तरह तरह के छोटे छोटे घरेलू नुस्खे बताते हैं कि साहब आप छाछ बंद कर दीजिए, आप बेसन की चीज़ें बंद कर दीजिए, आपका ठीक हो जाएगा।
हम्म।
तो गठिया के परिप्रेक्ष्य में ऑटोइम्यून जो आपकी फील्ड है वो क्या मान्यता रखती है सर?
तो आर्थराइटिस यानी कि जोड़ों का दर्द, इसका वन ऑफ द मोस्ट सबसे कॉमन एक लक्षण है। बहुत लोग यंग एज में जब जोड़ों के दर्द के साथ आते हैं, अब जोड़ एक इन्वॉल्व हो सकता है या बहुत सारे हो सकते हैं। इसमें हम एक कई हम कई तरह के शब्द यूज़ करते हैं, जैसे हाथ पैरों का गठिया, कमर या कूल्हे का गठिया, ये दो बड़े प्रकार हैं इसके। तो यंग एज में अगर आपको कमर में दर्द आने लगे, आप रात को सो रहे हैं तब बहुत दर्द हो रहा है, करवट लेने में दिक्कत हो रही है, सुबह उठते हैं तो अकड़न रहती है, सेम चीज़ हाथों में होगा, हाथों की उंगलियां आपकी सूजने लग गई हैं, मोटी होने लग गई हैं, सुबह मुट्ठी बंद नहीं हो रही है, ये सब इशारा करता है आर्थराइटिस की तरफ जो ऑटो इम्यून हो सकता है और यंग एज में स्टार्ट हो सकता है। और ये आर्थराइटिस, मैं एक हमारा अभी ट्वेल्थ अक्टूबर को वर्ल्ड आर्थराइटिस डे भी आ रहा है और मैं लकीली इंडियन Rheumatology एसोसिएशन का एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर भी हूँ और वहाँ पे हम ये कंटेंट जनरेशन और मीडिया और सोशल पेजेस के थ्रू एक अवेयरनेस कैंप स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हमारा टैगलाइन है आर्थराइटिस इज़ ट्रीटेबल, आर्थराइटिस का इलाज संभव है, आप Rheumatologist या Clinical Immunologist से मिलें। क्यों? क्योंकि आजकल इतनी अच्छी दवाइयाँ आ गई हैं, जैसे अ, शर्मा जी ने बोला कि कंप्लायंस, अगर आप और हम साथ मिलके चलेंगे तो आपकी life near normal, quality of life एकदम परफेक्ट हो सकती है। सबसे महत्वपूर्ण क्या है? टाइम पे आना। आप जितनी जल्दी समझेंगे, इग्नोर नहीं करेंगे। बहुत बार होता है हमारे दो तीन जोड़ दुखने लगते हैं, हम बोलते हैं अच्छा उस दिन चोट लगी थी, उस दिन मैं उल्टा सो गया, उस दिन सीधा सो गया, इसलिए मुझे दर्द आ रहा है। इन सब चीज़ को इग्नोर ना करें। यंग एज में स्पेशली सूजन के साथ आने वाले जोड़ों के दर्द, कोई ना कोई ऑटो इम्यून या बहुत रेयरली अगर सिर्फ एक जोड़ में प्रॉब्लम है तो इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है और इसका इलाज संभव है।
रही खाने की बात, देखिए हर शरीर अलग है, मैथ्स की तरह नहीं है कि वन प्लस वन टू होगा। ज़्यादातर कोई भी खाने के आइटम की मनाही नहीं होती है। आपको लगता है कि पर्टिकुलर किसी चीज़ से आपकी तकलीफ़ बढ़ रही है, आप उसको बंद कर सकते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है कि ये बंद कर दो तो ये वाला गठिया ठीक, ये बंद कर दो तो ये। एक सिर्फ गाउट में हमें थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है, वो भी एक प्रकार का अ, बहुत कॉमन आर्थराइटिस है जो आई थिंक सब लोग जानते हैं। दो चीज़ जो आई थिंक काफ़ी लोग अब जानने लग गए हैं, एक आर ए फैक्टर शब्द यूज़ करते हैं जो कि एक्चुअली रूमेटॉइड फैक्टर है, और uric acid, कि इस ये वाला गठिया है क्या, ये लोग थोड़ा समझने लग गए हैं। uric acid वाला गठिया भी काफ़ी देखा जाता है। इसमें हम ज़रूर बोलते हैं कि रेड मीट, अल्कोहल या कोल्ड ड्रिंक्स या आजकल वो जो पैकेज्ड फूड हैं, फ़िश है, ये बंद करें। ये दाल वाल बंद करवा के डेयरी प्रोडक्ट्स बंद करवाना ये ठीक नहीं है, ये मिस इन्फॉर्मेशन है, ये मिथ्स हैं। बाकी अपने बॉडी को रेस्पेक्ट करें, उसको लगता है कि अगर ये तकलीफ़ है इस खाने से हो रही है, आप अवॉइड कर सकते हैं। मेरा बहुत बार क्या होता है कि कई बार क्लिनिक में ऐसा हो जाता है, पेशेंट बोलते हैं अच्छा मैंने बोला कि ये सब खा सकते हैं, दाल भी खा लें, सब्जी भी खा लें, तो मुझे एंड में ये बोलना पड़ता है कि आदमी के खाने के अलावा और दिमाग खाने के अलावा सब कुछ अलाउड है। हाँ, स्मोकिंग और अल्कोहल ऐसी चीज़ है जिस जो पूरे वर्ल्ड में जितनी भी स्टडीज़ हुई हैं वो बताती हैं कि आर्थराइटिस, Auto Immune Disease इनसे बढ़ते हैं। तो ये दो चीज़ें तो मैं ज़रूर कहूँगा कि बिल्कुल अवॉइड करें। मोटा मोटापे से भी गठिया कंट्रोल करने में दिक्कत होती है, तो फिट रहें, बैलेंस डाइट लें, बैलेंस्ड रहें, वो सबसे इम्पोर्टेंट है।
एक बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन आपके फील्ड से, आप पूरे मेडिकल जगत से रिलेटेड ही क्वेश्चन हो सकता है Doctor साहब, कि चूँकि आपके फील्ड में पूरे हिंदुस्तान भर में बहुत गिने चुने डॉक्टर्स होते हैं, इवन राजस्थान में भी अगर मैं काउंट करूँ तो शायद आपकी स्पेशलिटी के केवल सात Doctor होंगे, या हाँ, मतलब मैं हाँ जितने मैं काउंट कर पाऊँ तो तो मेरा ये HealthTV के माध्यम से मतलब पब्लिक में भी ये बात रहती है कि लोग पेशेंट जो है जनरली physician के पास जाकर अप्रोच करता है, नॉर्मल फैमिली physician के पास जाके अप्रोच करता है, तो HealthTV के माध्यम से आप पब्लिक को और मेडिकल फ्रेटर्निटी से जुड़े हुए उन सब तमाम डॉक्टर्स को जो कि एक प्राइमरी प्रैक्टिस करते हैं, क्या मैसेज देना चाहते हैं कि ताकि मरीज सफ़र ना करे और समय पर आप तक पहुंच जाए, मतलब आपकी फील्ड के किसी स्पेशलिस्ट तक पहुंच जाए, तो एक मैसेज HealthTV के माध्यम से जाए ताकि वो मरीज जिसको सही समय पर सही इलाज चाहिए वो उसको मिल जाए।
हाँ। हाँ, नहीं, पॉइंट बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म। ये समय का जो शब्द आपने यूज़ किया, आई थिंक ये ही सबसे इम्पोर्टेंट है। डिले इज़ डैमेज, मतलब देरी मतलब चीज़ें ख़राब हो सकती हैं। तो जैसे हमने कुछ लक्षण डिस्कस किए, देखिए ये स्वाभाविक है कि ज़्यादातर मरीज़ जब जॉइंट पेन होगा तो या तो physician या ऑर्थोपेडिशियन के पास जाएंगे, क्योंकि वही हमारे दिमाग में आता है। और स्पेशली क्योंकि लोग कम हैं तो शायद प्रैक्टिकली ये इम्पॉसिबल है कि हर कोई rheumatologist के पास पहुंच पाए।
तो क्योंकि आजकल इसीलिए हम लोगों ने इवन एसएमएस के थ्रू और इंडियन rheumatology एसोसिएशन के थ्रू कई सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम स्टार्ट किए हैं, इंक्लूडिंग हम कुछ सी एम ईज़ कर रहे हैं, क्योंकि देखिए अल्टीमेटली बेनिफिट पेशेंट का होना चाहिए। तो अगर हम फिजिशियंस को या फिर जो पोस्ट एम बी बी एस कई सारे लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, हम उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं कि ये लक्षण ऐसे हैं जो इशारा कर रहे हैं कि ये Auto Immune Disease हो सकता है, विच मीन्स जैसे हमने पहले चर्चा करी कि कम उम्र में आने वाला गठिया, सूजन के साथ आने वाला गठिया, इवन बुखार जो समझ में नहीं आ रहा क्यों है, क्योंकि हर बुखार मलेरिया, टीबी, टाइफाइड नहीं होता, कारण नहीं मिल रहा उस बुखार का, या वजन कम हो रहा है समझ में नहीं आ रहा, यंग एज में बीपी आ रहा है, तो आप लोग सोचें कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्या सिस्टम में गड़बड़ है जिसकी वजह से ये तकलीफ़ हो सकती है। और रिपोर्ट्स में E S R C R P का बहुत बढ़ना, डब्ल्यू बी सी का बहुत ज़्यादा होना या कम हो जाना, हीमोग्लोबिन कम होना, प्लेटलेट कम होना, जो डेंगू से नहीं एक्सप्लेन होता, जो अपने लिए सबसे कॉमन कारण है, या कोई भी ऐसी बीमारी जो लंबी चल रही है, वहाँ पे एक बार आपको ये सोचना चाहिए कि ये ऑटो इम्यून हो सकता है।
बहुत बहुत धन्यवाद Doctor साहब। आशा करते हैं Health TV के माध्यम से जो आपकी चर्चा Dr. Avinash jain साहब के साथ हुई है वो आपको पसंद आएगी और आपको लाभान्वित करेगी। और अगर आपको पसंद आती है तो हम आपसे अनुरोध करते हैं कि इस चर्चा को आप अपने मित्रों में और अपने साथियों में साझा करें। धन्यवाद।